Bihar board class tenth September masik Pariksha 2024 का देख सकते हैं, गणित का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आ गया। देख सकते हैं मंथली 2024 वाटर मार्क लगा हुआ है पेपर के पीछे। उसके बाद यहाँ भी मिला सकते हैं एस सी पी टी लिखा हुआ है क्लास दस, ठीक ना। इस वीडियो में आपको सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों हल करवाऊंगा और आपके सामने सारा चीज़ हल करके दिखाऊंगा, ठीक ना। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको ऑब्जेक्टिव बता देता हूं, उसके बाद सब्जेक्टिव बताऊंगा, दोनों चीज़ एक ही वीडियो में क्लियर कर दूंगा, ठीक ना। एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा, जिसमें आपको मात्र पच्चीस ऑब्जेक्टिव का आंसर ओ एम आर सीट पे देना है, ठीक ना। चलिए ध्यान से आपको समझते चलना है। देखिए पहला सवाल क्या कर रहा है, पहला सवाल आपका कह रहा है कि यदि दो संख्याओं का योग और अंतर क्रमशः चौदह और चार हो तो बड़ी संख्या है। तो इसका हल करने के बाद आंसर आपका सी निकल जाएगा, नो निकल जाएगा, ठीक है ना। नोट करते जाइएगा आंसर। चलिए दूसरा प्रश्न कर रहा है कोस तीस डिग्री बराबर, कोस तीस डिग्री बराबर रूट थ्री बाई टू होता है, बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तीसरा प्रश्न कर रहा है कि यदि साइन थीटा बराबर कोस थीटा तो थीटा का मान, देखिए जब साइन और कोस दोनों बराबर हो जाए तो थीटा का मान जो है ना आपका, थीटा का मान 45 डिग्री होना चाहिए, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। चार नंबर कर रहा है यदि साइन टू ए बराबर टू साइन ए तो ए का मान, तो इसमें ए का मान जो आपका निकल जाएगा वह निकल जाएगा जीरो डिग्री, यानी कि चार का राइट आंसर ए हो जाएगा। पाँच नंबर का रहा है बिंदु वो तीन कोमा जीरो तथा जीरो कोमा चार के बीच की दूरी है, बीच की दूरी निकालना है तो हल करने के बाद इसका आंसर आपका सी निकल जाएगा पाँच इकाई, ठीक ना। ऑब्जेक्टिव का हल हम पहले ही कर लिए हैं, डायरेक्ट आंसर बता रहे हैं, ठीक ना। सब्जेक्टिव मैं हल करके दिखाऊंगा, ठीक ना। चलिए छः नंबर प्रश्न कर रहा है कि मूल बिंदु से बिंदु इक्कीस कोमा बीस की दूरी है, तो बीस क्या इक्कीस कोमा बीस की दूरी क्या निकल जाएगा मूल बिंदु से, तो वह निकल जाएगा उनतीस इकाई, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। तो उसके बाद सात नंबर का यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल होगा, तो बिल्कुल सात का राइट आंसर आपका निकल जाएगा A square A B square अनुपात डी ई स्क्वायर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा सात का, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, सात हो गया। आठ नंबर का रहा है कि दो समरूप त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात चार अनुपात नौ हो तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात होगा, तो आठ का आंसर आपका निकल जाएगा सोलह अनुपात इक्यासी, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, नौ नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, नौ नंबर प्रश्न आपका कर रहा है, यहाँ देखिए लिखा हुआ एस ई पी टी सितंबर, पूरा पेपर में सितंबर लिखा हुआ मिलेगा, बिल्कुल ओरिजिनल है। नौ नंबर का रहा है त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज बी डी ई दो समरूप त्रिभुज इस प्रकार है कि बी सी का मध्य बिंदु डी है तो ए बी सी का क्षेत्रफल D E B D E का क्षेत्रफल निकालने का है अनुपात में। तो इसका नौ का राइट आंसर आपका सी निकल जाएगा चार अनुपात एक। दस नंबर का रहा यदि समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण ए बी सी बराबर नब्बे डिग्री तो ए बी स्क्वायर का रहा निकालने। तो इसका राइट आंसर दस का आपका डी निकल जाएगा हल करने के बाद ए सी स्क्वायर घटा बी सी स्क्वायर। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, ग्यारह का रहा है कि त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है जिसके प्रत्येक भुजा की लंबाई टू ए है तो प्रत्येक शीर्ष से आधार की लंबाई होगी। तो ग्यारह का राइट आंसर आपका बी निकल जाएगा रूट थ्री ए, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, ग्यारह हो गया। बारह का रहा है कि सत्ताईस सेमी क्यूब आयतन वाले घन के किनारे की लंबाई है। तो बारह का हल करने के बाद ए राइट आंसर आ जाएगा तीन सेमी, ठीक है ना। तेरह का रहा एक घन का प्रत्येक किनारा पाँच मीटर है तो इसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल होगा। तो तेरह का राइट आंसर आपका सी निकल जाएगा डेढ़ सौ सेमी स्क्वायर, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, तेरह हो गया। चौदह नंबर देखिए कह रहा है कि यदि घन का आयतन सत्ताईस सौ चौवालीस सेमी क्यूब है तो इसका पृष्ठ क्षेत्रफल होगा। तो आपका राइट आंसर चौदह का बी निकल जाएगा ग्यारह सौ छिहत्तर सेमी स्क्वायर। पंद्रह नंबर का रहा है किसी घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल आठ सौ चौंसठ सेमी है तो सेमी स्क्वायर है तो इसका आयतन है तो अठा पंद्रह का पंद्रह का डी राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन ही नहीं दिया है पंद्रह में, ठीक है ना, जो आना चाहिए। चलिए सोलह का रहा है कि बहुलक यानी कि मोड बराबर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। ए एक सूत्र होता है बहुलक बराबर तीन गुना माध्य घटा दो गुना माध्य, ठीक है ना, तो ए आपका राइट आंसर हो जाएगा सोलह का। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न का रहा है कि द्विघात समीकरण two x square plus x minus छः बराबर जीरो के मूल है। तो सत्रह का हल करने के बाद री बी राइट आंसर हो जाएगा माइनस दो कमा तीन बटे दो, ठीक ना। अठारह का रहा माइनस चार तथा पाँच मूल वाले द्विघात समीकरण है, तो अठारह का ए राइट आंसर निकलेगा x square minus x minus बीस बराबर जीरो, ए राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि साइन तिरपन डिग्री बटे कोस सैंतीस डिग्री बराबर, तो एक बार में कटाएंगे तो इसका राइट आंसर जो है सी निकल जाएगा, एक निकल जाएगा। बीस नंबर का रहा है सेक चौवन डिग्री और बटे कोसेक छत्तीस डिग्री माइनस टेन उनासी डिग्री आ, उसके बाद कोट ग्यारह डिग्री का मान, तो इसका मान एक होगा, ये एक होगा, एक में से एक घट जाएगा जीरो, बीस का राइट आंसर सी निकल जाएगा जीरो, ठीक है ना। चलिए देखिए एस सी पी टी लिखा हुआ है ना, सितंबर ओरिजिनल पेपर है। इक्कीस नंबर का रहा यदि टेन ए बराबर कोट बी तो ए प्लस बी बराबर, तो इक्कीस का राइट आंसर आपका क्या निकलेगा, सी निकलेगा नब्बे डिग्री। बाईस का रहा बिंदु एक्स वन वाई वन तथा एक्स टू वाई टू को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का भुज है, तो बिल्कुल राइट आंसर जो है भुज आपका एक्स वन और एक्स वन और एक्स टू होगा, तो बाईस का बी हो जाएगा X one plus X two बटे दो, ठीक है ना। चलिए तेईस नंबर का यदि बिंदु एक कोमा दो कोमा जीरो कोमा जीरो तथा ए कोमा बी एक रेखिक हो तो एक रेखिक हो तो टू ए बराबर बी, सी राइट आंसर हो जाएगा टू ए बराबर बी, ठीक है ना। चौबीस करा बिंदुओं एक कोमा तीन तथा चार कोमा छः को मिलाने वाली रेखाखंड को दो अनुपात एक के अनुपात में विभक्त करने वाली आ, बिन आ, केंद्र नियामक है, नियामक निकालने का है, तो चौबीस का बी राइट आंसर निकलेगा तीन कोमा पाँच, ठीक ना। उसके बाद पच्चीस का देखिए, पच्चीस का कह रहा है कि जीरो कोमा बारह कोमा जीरो जीरो तथा कोमा पाँच कोमा जीरो शीर्ष वाले त्रिभुज की परिमिति है, तो पच्चीस का राइट आंसर आपका डी निकलेगा, ठीक ना। पच्चीस का ऑप्शन यहाँ है, डी निकलेगा तीस, ठीक ना। छब्बीस का रहा है किसी त्रिभुज के कोण का समद्विभाजक यदि विपरीत भुजा को समद्विभाजित करती है तो वह त्रिभुज है, तो छब्बीस का सी राइट आंसर निकलेगा समद्विबाहु। सत्ताईस का रहा है किसी चतुर्भुज के आसन्न भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंडों से निर्मित चतुर्भुज कहलाता है, तो सत्ताईस का डी राइट आंसर हो जाएगा समांतर चतुर्भुज। उसके बाद अट्ठाईस नंबर का रहा है यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर तथा सी ए बटे आर पी बराबर दो बटे तीन तो एरिया ऑफ त्रिभुज पी क्यू आर और बटे एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी का मान का राय निकालने, तो अट्ठाईस का डी निकलेगा नौ बटे चार यानी कि नौ अनुपात चार, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अट्ठाईस हो गया। उनतीस का रहा समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी में कोमा ए सी बराबर बी सी तथा ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर तो एंगल ए सी बी बराबर, यानी कि एंगल सी का मान निकालना है, जो बीच में रहता है ना उसी का मान निकालना पड़ता है, तो उनतीस का राइट आंसर सी निकलेगा नब्बे डिग्री। तीस नंबर का रहा त्रिभुज ए बी सी में कोमा बी सी पर डी बिंदु इस प्रकार है कि ए बी बटे ए सी बराबर डी बी बी डी बटे डी सी, तो यदि एंगल ए बी सी बराबर सत्तर डिग्री तो एंगल सी बी बराबर पचास डिग्री हो तो एंगल बी ए डी बराबर निकालने का रहा है, तो ए निकलेगा तीस डिग्री, ठीक है ना। अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखिए, सब्जेक्टिव का भी हम आंसर बताएंगे, आपको घबराना नहीं है।
कह रहा एक से दस तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, पांच प्रश्नों का उत्तर देना है। जो भी पांच प्रश्न आपसे बने उसका उत्तर देना है। पहला कह रहा मान निकाले कोसेक उनचास डिग्री बटे सेक इकतालीस डिग्री, ठीक ना। दूसरा भी कह रहा है, देखिए सितंबर है ना ओरिजिनल। दूसरा कह रहा मान निकाले कोस पैंतालीस डिग्री बटे सेक तीस डिग्री प्लस कोसेक तीस डिग्री। बहुत हल्का हल्का सवाल है। पांचों प्रश्न, जो पांच प्रश्न आपसे बन जाए, जो हल्का है वही बनाना है, ठीक ना। चलिए तीन नंबर का रहा है द्विघात समीकरण three x square minus two x plus आठ बराबर जीरो का विवेचक ज्ञात कीजिए। आ, उसके बाद देखिए चौथा कह रहा है कि गुणनखंड निकाले x square minus x minus तीस का गुणनखंड निकालना है। पांचवा कह रहा है द्विघात समीकरण टू एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस टू बराबर जीरो के मूल ज्ञात करें। छः में कह रहा है कि बिंदु माइनस पाँच कमा सात को कार्तीय तल में निरूपित करें। सात में कह रहा है यदि समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई बारह सेमी हो तो शीर्ष से आधार पर खींची गई लंब की लंबाई ज्ञात करें। आठ में कह रहा है दो समरूप त्रिभुज इस प्रकार है कि उनकी संगत भुजाओं का अनुपात चार अनुपात सात हो तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करें, ठीक है ना। इस सब का आंसर हम बताएंगे आगे, बस वीडियो को पूरा देखना आपको। नौ नंबर में कह रहा है कि तीन घनों प्रत्येक आयतन पच्चीस एक सौ पच्चीस सी एम क्यूब है तो आपस में परस्पर लगातार जोड़ा जाता है तो परिणामी घनाभ की लंबाई ज्ञात करने का रहा है। दस में कह रहा है विषम विषम कोण सम चतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई क्रमशः दस सेमी और चौबीस सेमी हो तो इसकी परिमिति ज्ञात करें। उसके बाद देखिए यहाँ से आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न शुरू होता है, ग्यारह से पंद्रह तक मात्र तीन प्रश्न का ही उत्तर देना है, जो भी तीन प्रश्न आपसे बने, ठीक ना। अब अब यहाँ देख सकते हैं क्या क्या पूछा गया है, ठीक ना। अब चलिए मैं आपको सब्जेक्टिव का आंसर दिखाता हूँ, ठीक ना, कैसे बनाना है वह मैं हल करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ एक नंबर प्रश्न का हल कर दिए हैं, कोसेक उनचास डिग्री बटे सेक इकतालीस डिग्री का लिखना है, कोसेक नब्बे घटा इकतालीस सेक इकतालीस बटे में फिर नब्बे घटा कोसेक नब्बे डिग्री घटा थीटा बराबर होता है सेक थीटा, थीटा की जगह इकतालीस है तो सेक इकतालीस बटे सेक इकतालीस एक बार में कट जाएगा, एक आपका आंसर हो गया। आप लोग कॉपी में लिखते जाइएगा या इसका पीडीएफ मैं आपको डाउनलोड करने बता दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद दूसरा था कोस पैंतालीस बटे सेक तीस प्लस कोसेक तीस का मान निकालने, तो कोस पैंतालीस का होता है एक बटे रूट दो और सेक तीस का होता है दो बटे रूट तीन प्लस कोसेक तीस का होता है दो, ठीक ना। अब इसको क्या किया गया है, यहाँ आपको हल करना है, एक बटे रूट दो बटे में बटे करेंगे फिर रूट तीन एलसीएम हो जाएगा, ठीक ना। यहाँ देख सकते हैं रूट तीन एलसीएम होगा, फिर दो प्लस दो रूट तीन लिखना है आपको, ठीक ना। सेम इसी प्रकार आपको लिखते जाना है। उसके बाद एक बटे एक बटे रूट दो गुना रूट तीन बटे दो प्लस दो प्लस दो रूट तीन, ठीक ना। फिर ये एक से रूट तीन गुना होगा तो रूट तीन हो जाएगा, फिर ये दोनों इससे गुना होगा, ठीक है ना, ये दोनों से तो गुना करके लिख दिया गया है दो रूट दो प्लस दो रूट छः। हर का परिमेयकरण करना है आपको, ठीक ना। तो रूट तीन बटे दो रूट दो प्लस दो रूट छः गुना, यहाँ प्लस है तो आपको यहाँ माइनस करना है, सेम यही चीज़ उतारना है, ऊपर में भी नीचे में भी, सिर्फ दोनों जगह माइनस करना है। देखिए माइनस किया गया है ना, तो सेम आपको करना है परिमेयकरण। फिर रूट तीन से गुना होगा, ये ब्रैकेट में रख लेना है। फिर आगे ए प्लस बी का, A plus B into A minus B के होल स्क्वायर का सूत्र, तो A square minus B square, A के जगह दो रूट दो है तो दो रूट दो का स्क्वायर, फिर बी के जगह दो रूट छः है तो दो रूट छः का होल स्क्वायर। अब ऊपर में आ, इसका हल यहाँ है आगे, बाकी यहाँ देखिए ये जो दिया हुआ है आ, यहाँ ये गुना कर दिया गया है इसको, यहाँ दो रूट छः आ गया माइनस दो रूट अठारह आ गया, फिर यहाँ आठ घटा चौबीस आ गया, फिर आपको लिखना है दो कॉमन ले लिया, रूट छः घटा रूट अठारह बटे माइनस दो बार में कटा दिया सोलह को, आठ बार में कट जाएगा दो से, ठीक ना। तो माइनस रूट छः घटा माइनस अठारह बटे माइनस आठ बचा, फिर वहाँ ऊपर में भी यहाँ माइनस कॉमन ले लिया, ठीक ना। तो माइनस कॉमन लेने के बाद ही आपका आ जाएगा अठारह रूट अठारह घटा रूट छः बटे माइनस माइनस कटा दिया यहाँ से, ठीक ना। तो बचा आ, सिर्फ बच गया आपका तीन रूट दो माइनस रूट छः बटे आठ, ठीक ना। दो का हल हो गया। अब तीन का देखिए, तो आप लोग सेम उतार लीजिएगा, ठीक ना, उतना अभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि शॉर्ट कोट में बनाया गया है। तीन नंबर में क्या three x square minus two x plus आठ बराबर जीरो, तो ए बराबर तीन हो गया आपका, बी बराबर माइनस दो और सी बराबर आठ हो गया, ठीक ना। अब निकालना है क्या हमें डी बराबर यानी विवेचक, तो B square minus four A C B, तीन नंबर का विवेचक कर रहा था ज्ञात करने, तो बी बी के जगह क्या है, बी के जगह देखिए माइनस दो है तो माइनस दो का स्क्वायर माइनस फोर गुना ए सी, ए के जगह तीन है गुना सी के जगह आठ है, ठीक ना। तो दो का स्क्वायर चार हो गया, माइनस का प्लस हो गया, आई चार तिया बारह, बारह चौके चार तिया बारह, बारह छः छियानवे, चार में से छियानवे घटेगा माइनस माइनस बिरानवे आपका विवेचक निकल गया। चार नंबर में था गुणनखंड करने के लिए, तो x square minus x minus तीस, तो x square minus six x plus पाँच एक्स माइनस तीस लिखेंगे, गुणनखंड करेंगे, ठीक ना। आ, ये आ जाएगा एक्स कॉमन लेंगे तो x minus six plus five common लेंगे तो एक्स माइनस सिक्स। अब एगो लिख देंगे एक्स माइनस सिक्स एगो एक्स प्लस फाइव, ठीक ना, गुणनखंड हो गया। पाँच नंबर में क्या कर रहा था मूल ज्ञात करने के लिए, टू एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस टू बराबर जीरो, ठीक ना। तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर माइनस चार x minus x plus two बराबर जीरो, तो दो एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस टू, यहाँ माइनस वन कॉमन लेंगे तो x minus two, x minus two और टू एक्स माइनस वन बराबर जीरो, तो एक्स माइनस टू बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स बराबर plus two, two x minus one बराबर जीरो रखेंगे तो टू एक्स बराबर वन और एक्स बराबर वन बाई टू। मूल ज्ञात हो गया, मूल क्या निकल गया आपका दो कॉमा एक बटे दो, ठीक ना। उसके बाद यहाँ से दीर्घ आपको पाँचें बनाना था, देखिए हम पाँचों दिखा दिए सब्जेक्टिव, ठीक ना। अब आता है आपका क्या, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। देखिए बारह नंबर का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बना दिए हैं। माना कि ये देखिए एक त्रिभुज बनाए हैं यहाँ, ठीक है ना, ए बी सी करके। माना कि ए बी सी एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है और चूँकि एंगल बी बराबर नब्बे डिग्री तथा ए बी बराबर बी सी, यदि ए बी बराबर बी सी बराबर एक्स तो ए सी बराबर ए सी निकालने का रहा है। तो यहाँ देखिए ये रूट टू एक्स मान लिया है, इसको एक्स यहाँ एक्स, ठीक ना। आपको सेम बना लेना है, उसके यहाँ समद्विबाहु त्रिभुज लिख दिए हैं, देख सकते हैं समद्विबाहु त्रिभुज है। देखेंगे चूँकि ए सी बराबर ए सी बराबर x square plus x square का अंडर रूट, तो क्या हो जाएगा under root two x square और बराबर रूट टू एक्स बच जाएगा, ठीक ना। चूँकि साइन पैंतालीस डिग्री बराबर होता है वन बाय रूट टू, ठीक ना। साइन पैंतालीस बराबर क्या होता है, साइन पैंतालीस बराबर होता है लंब बटे लंब बटे कर्ण, तो लंब आपका एक्स हो गया बटे कर्ण रूट टू एक्स हो गया, तो यानी कि वन बाय रूट टू हो जाएगा। फिर कोस पैंतालीस निकालना है तो आधार बटे कर्ण, तो आधार आपका एक्स है रूट टू एक्स, तो एक्स एक्स कट जाएगा, वन बाय टू निकल जाएगा, कोस पैंतालीस का मान निकल गया वन बाय टू और टेन पैंतालीस का मान वन निकल जाएगा, ठीक ना। यहाँ सारा निकाल दिया है, कोट पैंतालीस का भी एक्स बटे एक्स कटा के निकाल दिया है, ठीक ना। सेक पैंतालीस का भी मान निकाल दिया है, सारा निकाल दिया गया है, देख सकते हैं। उसके बाद चौदह नंबर का जो प्रश्न था त्रिभुज तीनों शीर्ष से परिमिति ज्ञात करने, उसका भी निकाल दिए हैं। देखिए A B C D, A B C तक कोण दिया है, एगो दिया है चार कोमा जीरो, एगो जीरो कोमा जीरो, एगो जीरो कोमा तीन। उसके बाद दूरी सूत्र से चलेंगे, ए बी बराबर निकालेंगे एक्स वन घटा एक्स टू का whole square plus Y one घटा वाई टू का होल स्क्वायर, अंडर रूट मान बैठा देना है, जितना जितना मान है मान बैठाने के बाद आंसर आ जाएगा। फिर बी सी निकालना है, फिर वही दूरी सूत्र से, फिर ए सी निकालना है दूरी सूत्र से। आप लोग सीधा कॉपी में लिखते जाइए, ठीक ना, वीडियो को रोक के। यहाँ देखिए त्रिभुज ए बी सी की परिमिति यहाँ दिया हुआ है, ए बी सी तीनों को जोड़ देते हैं तो तीनों जोड़ने के बाद बारह निकल जाएगा, ठीक ना। उसके बाद पंद्रह नंबर का था कि two A minus three B minus four A four C का होल क्यूब करने के लिए, घन करने के लिए, तो देखिए घन कर दिया गया है पूरा। हल करने के बाद इतना बड़ा होने के बाद आंसर निकलेगा, ठीक ना। तो मैंने आपको पूरा बता दिया ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों, ठीक ना, इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। आप लोग वीडियो को रोक करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप लोग जो है कॉपी में नोट कर लीजिए।